हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे चावल का बहुत ही soft और masala paratha, जो खाने में testy लगता है। तो यहाँ मैंने चावल दाल को भिगो दिया है और ये अच्छे से फूल गया है। तो यहाँ पर मैंने एक कप चावल लिया, आधा कप मैंने यहाँ पर चना दाल लिया और थोड़ा सा बिल्कुल मैंने इसमें उड़द का दाल डाला है। सबको मैंने अच्छे से धोकर मिक्सी में मैंने डाल लिया है। इसमें हम डालेंगे तीन हरा मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और इसे हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर हम ढक्कन हटा लेते हैं। बिल्कुल ही हमने इसे महीन पीसा है। हम आपको चम्मच से दिखा देते हैं। ये देखिए, तो हम इसे बॉल में निकाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने बॉल से रख लिया है। थोड़ा सा मैंने मिक्सी में जो लगा हुआ था पेस्ट, उसको हम धोकर डाल देते हैं और इसे हम इस तरह से मिला लेते हैं। बिल्कुल घोल आपका इस तरह से होना चाहिए। ऐसे हम पाँच मिनट के लिए ढक्कन से ढक देते हैं ताकि ये फूल जाए। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो गया है। तब हम इसमें छोटी चम्मच एक चम्मच हल्दी डालेंगे। भुना हुआ जीरा मैंने आधा चम्मच डाला है। आधा चम्मच मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाला है। स्वाद अनुसार मैंने यहाँ नमक डाला है और सबको हम अच्छे से मिला लेते हैं। अगर आपके पास हींग है तो इसमें आप हींग भी डाल सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला है। थोड़ा सा हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे और इसे हम मिला लेते हैं। तो यहाँ पर पैन है जो गर्म हो गया है, तो इसमें हम एक चम्मच तेल डालेंगे और इसे हम इस तरह से फैला लेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है तो एक चम्मच में इस तरह से घोल को डालेंगे और चम्मच से हम इस तरह से इसे फैला लेंगे। और इसे मीडियम गैस पर ही हम पकने देते हैं। तो ऊपर से ये हो गया है, तब हम दूसरी तरफ पलट लिए हैं और इसी तरह से हम उलट पलट कर इसे हम पका लेंगे। तो ये हम बिना तेल का बना रहे हैं। अगर आपको तेल नहीं पसंद है तो आप बिना तेल का भी इस तरह से बना सकते हैं।
और इसी तरह से हम सारे पराठे तैयार कर लेंगे। ये खाने में बहुत ज़्यादा soft लगता है और बहुत ही कम समय में बन भी जाता है। तो इस रेसिपी को आप घर पर ज़रूर ट्राई करें और अपने मनपसंद चटनी सॉस के साथ इसे खाएँ। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार मेरे तरीके से आप ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा।